हमारी कॉम्प्रिहेंसिव ज्योग्राफी सीरीज में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम mantle plumes को जानने के लिए पृथ्वी के थोड़ा इंटीरियर में जाएंगे और समझेंगे कि प्लूम्स मैग्मा से कैसे अलग है और वोल्केनिक हॉटस्पॉट बनाने में उनकी भूमिका क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने देखा है कि मेंटल पृथ्वी की क्रस्ट के नीचे का लेयर है जो कि गर्म और विस्कस रॉक से बना है और लिक्विड और सेमी लिक्विड स्टेट में है। मेंटल और कोर के बाउंड्री से mantle plumes निकलते हैं जो कि मोल्टन मटेरियल के लार्ज कॉलम्स होते हैं। ये आउटर कोर और लोअर मेंटल की बाउंड्री के पास मेंटल के भीतर गहराई में निर्माण होते हैं। ये plumes मेंटल कोर बाउंड्री पर होने वाली एक्सट्रीम हीट से पैदा होते हैं। Mantle plumes स्लो स्पीड से चलने वाले अपड्राफ्ट यानी अपवर्ड करंट्स होते हैं जो हीट को पृथ्वी के कोर से सरफेस की ओर ले जाते हैं। हमने देखा है कि लोअर मेंटल लिक्विड होता है और जब मेंटल के किसी पार्ट की डेंसिटी बाकी सराउंडिंग लिक्विड से कम हो जाती है और टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है तो उसकी बॉयंसी के कारण वो राइज होने लगता है। इसी एक्सट्रीमली हॉट और मोल्टन रॉक के कॉलम को कहते हैं mantle plume. पृथ्वी के इंटीरियर में mantle plumes के एग्जिस्टेंस को सबसे पहले जे टूजो विल्सन ने 1963 में प्रपोज किया था, जब उन्होंने हवाई एम्परर चेन जैसे ओशनिक आइलैंड्स चेन को एक्सप्लेन किया था। ये वही टूजो विल्सन है जिन्होंने plate tectonics टर्म को पहली बार यूज किया था। एनीवेज, चलो समझते हैं कि mantle plumes मैग्मा से कैसे अलग है। मैग्मा लोकल मोल्टन रॉक्स के फुल या पार्शियल रूप से पिघलने से बनता है और वह मेंटल के भीतर बनता है। मैग्मा, जैसा कि हमने देखा है, टेक्टोनिक प्लेटों के टकराने पर जो रॉक सबडक्ट होते हैं उनके पिघलने से भी बनता है। On the other hand, mantle plumes पृथ्वी के डीप इंटीरियर से राइज होते हैं और अपने साथ वहां का मोल्टन मटेरियल लाते हैं। अगर गहराई की बात करें तो mantle plumes की उत्पत्ति डीप मेंटल से होती है, जो कि कभी-कभी लोअर मेंटल और आउटर कोर की बाउंड्री तक यानी पृथ्वी की सतह से लगभग 2900 किलोमीटर नीचे तक होती है। Mantle plumes पिघली हुई रॉक्स के नैरो कॉलम्स होते हैं और इनकी अक्सर लंबी और नैरो टेल होती है। इनका हेड मशरूम शेप्ड होता है। जैसे ही वे मेंटल में से ऊपर राइज होते जाते हैं, आसपास की रॉक्स के टेम्परेचर, प्रेशर और कॉम्पोजिशन जैसे फैक्टर्स के कारण उनका शेप बदल सकता है। हमने पोस्ट ड्रिफ्ट स्टडीज में कन्वेक्शन सेल्स के बारे में पढ़ा था। जबकि लार्ज कन्वेक्शन सेल्स अपनी पोजीशन चेंज कर सकती है, mantle plumes रिलेटिवली स्टेबल होते हैं, यानी वो स्थिर होते हैं और अपनी जगह चेंज नहीं करते। अब ये राइजिंग mantle plumes जब पृथ्वी की सरफेस से टकराते हैं तो उनका हेड ऑलमोस्ट फ्लैट हो जाता है और सरफेस के ऐसे पॉइंट में निर्माण होते हैं वोल्केनिक हॉटस्पॉट। हमने स्टडी किया है कि ज्वालामुखी प्लेट बाउंड्रीज के पास बनते हैं, जहां टेक्टोनिक प्लेट्स या तो कन्वर्ज होती है या डाइवर्ज होती है। लेकिन कभी-कभी प्लेट्स के इंटीरियर एरियाज में ज्वालामुखीय गतिविधि देखी जाती है और कभी-कभी प्लेट बाउंड्रीज में होने वाले वोल्केनिक एक्टिविटी की इंटेंसिटी डिस्प्रोपोर्शनेटली हाई होती है। इसका क्या कारण है? तो इसका कारण mantle plume से लिंक्ड है और ऐसे एरियाज को वोल्केनिक हॉटस्पॉट कहा जाता है।
आमतौर पर hotspot volcano traditional plate boundaries से दूर लिथोस्फेरिक प्लेट्स के इंटीरियर एरियाज में दिखाई देते हैं। हालाँकि जैसा मैंने ऊपर कहा, इसके लिए एक्सेप्शंस भी है, जैसे कि आइसलैंड और अफार हॉटस्पॉट जो कि प्लेट बाउंड्रीज पर स्थित है। विश्व के कुछ फेमस वोल्केनिक हॉटस्पॉट है हवाईयन हॉटस्पॉट, येलोस्टोन हॉटस्पॉट और रीयूनियन हॉटस्पॉट। तो mantle plume volcanic hotspot कैसे बनाते हैं? ये इसलिए होता है क्योंकि mantle plumes मेंटल में एक फिक्स लोकेशन पर गर्म मैग्मा का निरंतर सप्लाई करते हैं और वहाँ लिथोस्फीयर के बेस को गर्म करते हैं। उदाहरण के तौर पर hawaii isalands को ले ले। पैसिफिक प्लेट ओशनिक क्रस्ट के नीचे एक स्टेशनरी mantle plumes पर मूव हो रही है, जिससे एक हॉटस्पॉट बनता है। हॉटस्पॉट की इंटेंस हीट रॉक्स को पिघला देती है, जिससे मैग्मा बनता है, और ये मैग्मा अक्सर क्रस्ट को तोड़ देता है, जिससे माउंट मोना लोआ जैसे हॉटस्पॉट volcano बनते हैं। लेकिन ये ज्वालामुखी परमानेंट नहीं है। टेक्टोनिक प्लेट तो मूव हो रही है, तो इन प्लेट्स के साथ चलते हुए ये हॉटस्पॉट volcano हॉटस्पॉट से आगे निकल जाते हैं और फाइनली कूल होकर एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त हो जाते हैं। उनके पीछे फिर एक नया ज्वालामुखी बनता है जो हॉटस्पॉट के बिल्कुल ऊपर होता है और यह साइकिल चलता रहता है। इस साइकिल से volcanic islands की एक चेन का निर्माण होता है, क्योंकि वोल्केनिक एक्टिविटी हॉटस्पॉट में समय के साथ चलती ही रहती है। हवाई आइलैंड चेन में हम वर्तमान हवाई के पास सबसे यंग आइलैंड्स और अल्यूशियन ट्रेंच के पास सबसे पुराने आइलैंड्स देख सकते हैं। पैसिफिक प्लेट के नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में होने वाले मूवमेंट के कारण बने ये hawaii islands 5 मिलियन ईयर्स के अवधि में बने हैं। वोल्केनिक हॉटस्पॉट से रिलेटेड इंडियन जियोलॉजिकल हिस्ट्री में भी एक सॉलिड एग्जाम्पल है, जो कि है भारत में deccan traps. डेक्कन ट्रैप का निर्माण लगभग 66 मिलियन ईयर्स पहले हुआ था, जब इंडियन प्लेट गोंडवाना लैंड से टूटकर नॉर्थ ईस्ट की ओर मूव हो रही थी, तब वो आई इंडियन ओशन में रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर। जब इंडियन प्लेट रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर से गुजर रही थी, तब इस हॉटस्पॉट में बड़ी मात्रा में वोल्केनिक एक्टिविटी हुई और बहुत ज्यादा मात्रा में लावा का प्रवाह उत्पन्न हुआ। इसके कारण एक्सटेंसिव वोल्केनिक लेयर्स बने, जिन्हें आज हम deccan traps के रूप में जानते हैं। यही कारण है कि हमें डेक्कन प्लेटो में सैकड़ों किलोमीटर तक फ्लड बेसाल्ट प्रोविंस दिखाई देते हैं। ऑब्वियसली आज हमें इस क्षेत्र में कोई वोल्केनिक एक्टिविटी नहीं दिखती, क्योंकि इंडियन प्लेट लंबे समय से इस हॉटस्पॉट को छोड़ चुकी है और करीब 40 टू 50 मिलियन ईयर्स पहले अपनी करंट पोजीशन में आकर यूरेशियन प्लेट से टकराकर हिमालय पर्वत का निर्माण कर चुकी है। तो ये थी वोल्केनिक हॉटस्पॉट की दिलचस्प कहानी। मैं आशा करता हूँ कि आपने mantle plumes और वोल्केनिक हॉटस्पॉट के कंसेप्ट्स को इस वीडियो में बहुत ही अच्छी तरह से समझा होगा। If you like this video, then press the like button and share your feedback in the comments. To see such well-researched and well-presented videos on geography, please subscribe to our channel and don't forget to press the bell icon so that you never miss our video. Thanks for watching this. I will see you in the next one.